राधे राधे जैश्री कृष्ण तो फ्रेंट्स आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत छोटा सा टिप शेर करने जा रहे हूं तो फ्रेंट्स हम कई वार जैसे आलो की सबजी बनाते हैं या आलो को फ्राई करने लगते हैं तो वो गढ़ाई की साथ चिपकने लगते हैं तो जिसे की हमें काफी परशानी होती है तो इसका एक बहुत ही अच्छा छोटा सा सॉल्यूशन है और बहुत ही असान सॉल्यूशन ये है कि आप जब भी आलो को फ्राई करने लगें या आलो की कोई भी सबजी बनाएं तो आप उसको काट कर 10-15 मिनट के लिए पानी में भीगो दें और पानी में भीगोने से ये होगा कि उसका जो स्टार्च है वो निकल जाएगा और जब आप आलो को फ्राई करेंगे कम तेल में भी तो वो कढ़ाई से हैं पैन से चिपकेंगे नहीं तो हमारी जो सबजी है वो बहुत अच्छी बनेगी और आलो बहुत अच्छे क्रिस्प और बहुत अच्छे से क्रिस्पी फ्राई होंगे और जो सबजी होती है वो भी काफी खिली-खिली बनती है तो इस तरह के छोटे-छोटे टिप्स का इस्तमाल करके हम अपने काम को काफी आसान कर सकते हैं और अपनी सब्झी को या किसी भी डिश को और पहले से बहतर बना सकते हैं तो फ्रेंट्स आपको ये मेरा छोटा सा टिप अच्छा लगा होगा थैंक यू तो friends मैं आपसे एक बात और करना चाहती हूँ अगर आपको मेरी वीडियो सची लग रही है तो share, subscribe और like करिए